नमस्कार दोस्तों, Bihar Express में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों 27 जनवरी का लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। सीमांचल और मिथिलांचल के लोग खास करके इस पल का इंतज़ार कर रहे थे कि जब प्रधानमंत्री बिहार के दौरे पर आएंगे और मोतिहारी के सुगौली से इन रेल खंडों का उद्घाटन करेंगे, हरी झंडी दिखाएंगे। इसको लेकर बाकायदा खबर भी आ चुकी थी। वो खबर भी मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि 27 जनवरी को प्रधानमंत्री का दौरा बिहार का होने वाला है और कई सारी ट्रेनों का वो उद्घाटन करने वाले हैं। लेकिन अब प्रधानमंत्री का दौरा जो है वो टल चुका है। अगर आज तक की इस रिपोर्ट की माने तो इसमें साफ साफ लिखा गया है 27 जनवरी को मोतिहारी के सुगौली में कार्यक्रम होना था, अब फरवरी के पहले सप्ताह में बिहार आ सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा 30 जनवरी को बिहार आएंगे, ये ऐसा खबर आ रहा है। तो अब सवाल आता है कि 27 जनवरी को जो प्रधानमंत्री आने वाले थे, अगर उनका उद्देश्य ट्रेन का उद्घाटन करने का ही प्रोग्राम था तो संभव है कि ये प्रोग्राम जो है वो 27 जनवरी को टल जाएगा और फरवरी के पहले सप्ताह में प्रधानमंत्री का आने की संभावना है और उसके बाद ही कुछ कहा जा सकता है। लेकिन यहाँ पर अररिया सांसद प्रदीप कुमार सिंह का प्रयास जो है वो जारी है। कल ही उन्होंने एनएफ रेलवे के महाप्रबंधक निर्माण श्री एस के पांडे, मुख्य प्रशासनिक अधिकारी निर्माण श्री पी के सिंह, मुख्य अभियंता अजय प्रधान और सहायक अभियंता जितेंद्र कुमार के साथ अररिया के माननीय सांसद श्री प्रदीप कुमार सिंह ने रेलवे के कई महत्वपूर्ण परियोजनाओं को लेकर बैठक हुई और इस बैठक में जो कुछ भी निकल के आया है, कई सारे इसमें ट्रेनों की बात जो है वो कही गई है। तो वो एक एक करके सब आपको मैं बताना चाहूँगा। आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें खास करके जो लोगों की डिमांड है इस वक्त, उस डिमांड की यहाँ पर चर्चा हुई है और उसको लेकर उन्होंने कहा है कि ये ट्रेन जो है अर्जेंटली यानी कि जल्द से जल्द ये सभी काम जो है होना चाहिए और जो भी ट्रेन की मांगें हैं वो पूरी होनी चाहिए। तो शॉर्टकट में मैं आपको थोड़ा थोड़ा करके वो सारी चीज़ें बता देता हूँ कि क्या क्या चीज़ उन्होंने मांग की है। इसमें जो महत्वपूर्ण बातें कही गई है वो सहरसा forbesganj के लिए खास करके कि जल्द से जल्द जो है ट्रेन का परिचालन हो। इसके अलावा अररिया गलगलिया रेल लाइन के बारे में भी बात की गई है कि ये जो है पूरा होने वाला है। इसमें ख्वासपुर को खास करके ख्वासपुर में बाईपास बना करके forbesganj से जो है सीधे जोड़ना चाहिए ताकि पूर्वोत्तर की दिशा में जाने वाली ट्रेन जो है वो सीधे निकल जाए, अररिया कोर्ट में वहाँ पर रिवर्सल ना करना पड़े। और इसके अलावा कई सारी अहम बातें उन्होंने कही है। जोगबनी रेलवे स्टेशन को अमृत भारत स्टेशन में जोड़ा जाए और इसके अलावा जोगबनी से कई सारी ट्रेनों की डिमांड की गई है, जैसे कि देवघर के लिए, जयपुर के लिए, सूरत के लिए, गुवाहाटी बेंगलोर वाया कटिहार होकर चलाया जाए और एनजेपी हावड़ा वंदे भारत को कटिहार होकर चलाया जाए। इसके अलावा जोगबनी दिल्ली अमृत भारत एक्सप्रेस वीकली जो है वो गोरखपुर के रास्ते चलाया जाए। राज्य रानी एक्सप्रेस को जोगबनी से पटना के लिए चलाया जाए। Siliguri Darbhanga three weekly via Katihar Araria Forbesganj Jhanjharpur extension के लिए यहाँ पर बात की गई है। इसके अलावा कटिहार पटना इंटरसिटी को जोगबनी से चलाया जाए। कटिहार अमृतसर अमरपाली एक्सप्रेस को जोगबनी से किया जाए। सूरत एक्सप्रेस को जोगबनी कटिहार से जो है वो चलाया जाए। ये सभी मांगें हैं, ये सभी मांग जो है वो लगातार उठती रही है, लेकिन इस बार बड़े पैमाने पर मांग की गई है। काफ़ी कई सारी ट्रेनों का जो है यहाँ पर डिमांड किया गया है। साथ ही जोगबनी स्टेशन का अमृत भारत एक्सप्रेस स्टेशन में जो है वो शामिल किया जाए, उसका फिर से रिनोवेशन किया जाए। तो ये सभी मांगें जो है वो होती रहती है और उस मांग का कोई भी असर जो है वो देखने को नहीं मिलता है। तो मांग लगातार जारी है। प्रधानमंत्री का दौरा भी कैंसिल हो चुका है, तो लोगों को उम्मीद थी कि इसी महीने ट्रेन जो है वो मिलेगी, लेकिन अब जो है लग रहा है कि फरवरी के पहले सप्ताह में ही ट्रेन मिलेगी। जब प्रधानमंत्री का दौरा बिहार का होगा तभी वहाँ से हरी झंडी दिखाकर ट्रेन को रवाना करेंगे और उद्घाटन करेंगे। तो ये थी कुछ अपडेट जो मैंने आपको बताया। बाकी आपकी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहिए Bihar Express यूट्यूब चैनल।